Hello class 12th, last दो चैप्टर्स business studies के हम चैनल पे कवर कर चुके हैं, जिनके वीडियोस के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वो आप वहां जाकर देख सकते हो। आज स्टार्ट करते हैं, वो दोनों बहुत बेसिक चैप्टर्स थे। आज स्टार्ट करेंगे जो थर्ड चैप्टर है business environment. ये जो चैप्टर है ना, ये केस स्टडी के पर्पज से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आप और एग्जाम में मोस्टली केस स्टडीज ही आती है, मैंने आपको पहले भी बताया है, तो आप इस चैप्टर को बहुत ध्यान से समझना स्टार्ट करते हैं। Meaning of business environment. देखो, हम जहाँ पर भी रहते हैं, आप जहाँ भी रहते हो, आपके आसपास बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपकी लाइफ को, आपकी लाइफ स्टाइल को इफ़ेक्ट डालती हैं, है ना, क्योंकि वो आप किसी ना किसी environment में रहते हैं हम लोग। सेम उसी तरीके से हर business का एक environment होता है जिसमें बहुत सारे फीचर्स क्या है आपके business को इफेक्ट करते हैं। अब वो इफेक्ट्स मतलब आ, हो सकता है कि वो डायरेक्टली आपके business को इफेक्ट कर रहे हो या फिर मोस्टली सारे business को इफेक्ट कर रहे हो, वो हम सारा देखते हैं। उससे पहले एक चीज़ बच्चों, जैसे एक वीडियो में पूरा चैप्टर कवर करना थोड़ा टफ होता है, सेम उसी तरीके से मतलब यहाँ पे मैं आपको बहुत सारी चीज़ें लिखकर नहीं बता सकती, है ना। आ, जैसे आधी चीज़ें यहाँ पे लिखी रहती हैं और आधे से उससे ज़्यादा चीज़ें जितना यहाँ लिखा है उससे ज़्यादा हम लोग आपको बोल के बताते हैं। तो प्लीज़ आप लोग जब भी वीडियोस देखा करो ना, तो आप लोग कॉपी पेन लेके बैठा करो ताकि जो चीज़ें हम आपको बता रहे हैं वो आप नोट भी कर पाएँ। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। business के मीनिंग के, अगर मैंने यहाँ business का मीनिंग इसलिए नहीं लिखा है, आप देख रहे हो ये वाला जो स्पेस है ये खाली है, वो इसलिए है क्योंकि जो फीचर, अगर आपने एक बार फीचर्स पढ़ लिए तो आप इसका मीनिंग खुद से समझ पाएंगे। हाँ, कुछ फोर्सेस होते हैं या कुछ फैक्टर्स होते हैं जिन्हें हम कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे business environment में, business में क्या होता है, हम बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं कि हमें आगे चल के ये लॉसेज होने वाले हैं और हम उनको कंट्रोल कर लेते हैं। जैसे आपको याद होगा हमने अकाउंट्स में पढ़ा था कि हम कुछ थोड़ा थोड़ा अमाउंट हर मंथ या हर ईयर एक अलग निकाल के रखते रहते हैं कि अगर हमें कभी लॉस होगा तो हम उसे वहां से कवर कर लेंगे। पढ़ा था, याद होगा, class 11th में पढ़ा था। एक एक करके इनके फीचर्स को समझते हैं। फर्स्ट वाला जो फीचर लिखा हुआ है वो है टोटलिटी ऑफ एक्सटर्नल फोर्सेस। होता क्या है, बहुत सारे business, बहुत सारे फोर्सेस इस तरीके के होते हैं जो आपके business को इफेक्ट कर रहे होते हैं। एक्सटर्नल, वो क्या होते हैं, एक्सटर्नल फोर्सेस होते हैं। अब ऐसे कौन से फोर्सेस हो सकते हैं, जैसे कस्टमर डिमांड। क्या आपको पता है कि आपका कस्टमर क्या डिमांड करने वाला है? नहीं करने वाला है, आई मीन आपको नहीं पता है, ठीक है। ऐसे ही क्या हो सकता है, गवर्नमेंट के रूल्स, जैसे जीएसटी आया तो आपको पहले से पता था कि जीएसटी आने वाला है?
नहीं पता था। तो ये जो इस तरीके के फोर्सेस होते हैं, जैसे आपके कॉम्पिटिटर्स, आपके कॉम्पिट अभी आपको नहीं पता कि आपके कॉम्पिटिटर्स जिस टेक्नोलॉजी, अभी आपको प्रेजेंट का पता है कि वो किस टेक्नोलॉजीज पर काम कर रहे हैं, क्या आप हमें ये पता होता है कि वो आगे कौन सी टेक्नोलॉजीज लेकर आने वाले हैं? हमें नहीं पता होता। हमारे क्रेडिटर्स की पॉलिसी, जिनके साथ हम क्रेडिट, जो हमारे क्रेडिटर्स हैं वो कब अपनी पॉलिसीज को चेंज कर देंगे हमको नहीं पता। तो कहने का मतलब ये है कि अगर business environment की नॉलेज हो तो जिन लोगों को होती है वो तो इसका टाइम, अगर टाइमली उनको पता चल जा, टाइमली पता सबको चलता है, जब पता चल जाता है तो कुछ लोग तो इसका फायदा उठा जाते हैं और कुछ लोगों को उनका नुकसान झेलना पड़ता है। तो इसकी नॉलेज हम इसको पढ़ के इसकी नॉलेज समझ सकते हैं। उसके बाद में है सेकेंड है स्पेसिफिक और जनरल फोर्सेस। फर्स्ट पे लिखा है स्पेसिफिक और सेकंड पे लिखा है जनरल। इनको अलग अलग समझते हैं। स्पेसिफिक फोर्स, सॉरी हाँ पहले स्पेसिफिक समझते हैं। स्पेसिफिक फोर्सेस कौन से होते हैं? जो डायरेक्टली केवल आपके business को इफेक्ट कर रहे होते हैं, जैसे आपके कस्टमर की डिमांड। फॉर एग्जांपल मैं किसी और चीज़ का business करती हूँ और आप किसी और प्रोडक्ट का करते हो, ठीक है। अब पर्टिकुलर मैं जिस चीज़ का business कर रही हूँ, मेरे कस्टमर ने उसकी डिमांड चेंज कर दी, तो क्या उस पर आपके business पर उसका फर्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा, केवल मेरे business पर उसका फर्क पड़ेगा। ऐसे ही मेरे क्रेडिटर ने किसी चीज़ की उसने अपनी पॉलिसीज चेंज कर दी, तो आपको तो उसका कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। फर्क किसको पड़ेगा? फर्क मेरे business पे पड़ेगा। ऐसे ही हमारे कॉम्पिटिटर्स, मान लीजिए कि आपका किसी और मशीनरीज का business है और मेरा गारमेंट्स का business है, मेरे कॉम्पिटिटर्स ने गारमेंट्स में कुछ अलग वैरायटीज लेकर आए, ठीक है। अब वो क्या वो मशीनरीज पे या उन टेक्नोलॉजीज पर भी उसका इफेक्ट पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा, है ना। तो स्पेसिफिक फोर्सेस कौन से हो गए? जो डायरेक्टली केवल पर्टिकुलर किसी एक business को इफेक्ट कर रहे होते हैं। ऐसे ही सेकंड वाला जनरल फोर्सेस, ये क्या होते हैं? ये डायरेक्टली आपके business को फर्क नहीं करते, लेकिन ये ओवरऑल सारे बिजनेसेस जो होते हैं उनको इफेक्ट कर रहे होते हैं। जैसे गवर्नमेंट की पॉलिसीज, जीएसटी आया, आपका चाहे गवर्नमेंट का business हो, मशीनरीज का हो, फर्नीचर का हो, किसी भी चीज़ का, छोटा business हो बड़ा हो, जीएसटी ने सबको इफेक्ट किया। या डिमोनेटाइजेशन आया, ऐसा नहीं था कि किसी दो या चार पर्टिकुलर फील्ड्स को उसने इफेक्ट किया हो, सबको इफेक्ट हुआ। तो जनरल फोर्सेस कौन से होते हैं? जो सब इक्वल सब सारे बिजनेसेस पे उनका इफेक्ट हो रहा होता है। आप किसी पे ज्यादा किसी पे कम, वो अलग बात है, लेकिन ये होता है कि फर्क सब पे पड़ रहा होता है। समझ में आ गया होगा। उसके बाद में नेक्स्ट है इंटर रिलेटेडनेस। इंटर रिलेटेडनेस क्या होता है? सारे business जो होते हैं वो आपस में इंटर रिलेट करते हैं। जैसे अगर मैं आपको एक एक, एक एग्जांपल के साथ समझाऊं तो होता क्या है, जैसे मान लीजिए अभी जो ट्रेंड चल रहा है वो क्या चल रहा है, जो हमारी अभी की यूथ है, जो नई जनरेशन है, वो किस चीज़ पे हम ध्यान देते हैं कि अच्छी बॉडी होनी चाहिए, पर्सनैलिटी अच्छी होनी चाहिए। अब पर्सनैलिटी अच्छी करने के लिए मोस्टली बच्चे जिम जाते हैं। अगर आप जिम जाओगे तो आपका एक ट्रेनर होगा, ट्रेनर आपको एडवाइस देगा कि है ना आप क्या करो कि प्रो, जो प्रोटीन होते हैं वो लो। अगर आपने प्रोटीन लेना स्टार्ट किया तो सबसे पहला इफेक्ट, अगर आप जिम गए तो जिम के बिजनेस पे आए, जिम का बिजनेस क्या होगा, बढ़ जाएगा। उसके बाद में जो आप जिस भी कंपनीज के प्रोडक्ट खरीद रहे हो, प्रोटीन पी रहे हो, उनके बिजनेस पे फर्क पड़ेगा इस चीज का। आपका जिम का ट्रेनर ने एक आपको डाइट चार्ट दिया हुआ है जिसमें क्या है, आपको जूस पीने के लिए बोला है, ठीक है, दो ग्लास या एक ग्लास जूस आपको डेली लेना है, तो जूस के बिजनेस पे फर्क पड़ेगा। वहीं ट्रेनर ने आपको ये भी बोला है कि आपको क्या करना है, आपको जो फास्ट फूड है वो नहीं लेने हैं, तो फास्ट फूड के बिजनेस पे भी फर्क पड़ेगा ना, बिजनेस कम हो जाएगा क्योंकि मोस्टली सारे बच्चे जिम कर रहे हैं, वो सारे फास्ट फूड नहीं खा रहे हैं। तो ये कहने का मतलब ये है कि जितने भी बिजनेस होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, इंटर रिलेट होते हैं। अगर बॉडी बनाने का प्लान है तो एक जगह जिम का प्लान, जिम का जो बिजनेस है वो भी इफेक्ट कर रहा है, जो हेल्दी प्रोडक्ट्स हैं वो भी इफेक्ट कर रहे हैं, फास्ट फूड का बिजनेस है वो भी इफेक्ट कर रहा है। समझ में आया? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, डायनामिक Nature. अगर हम डायनामिक Nature में बात करें तो देखो आपको खुद से समझ में आएगा कि जितनी भी बिजनेस होते हैं, आई I mean mean, जितनी भी टेक्नोलॉजीज होती हैं वो टाइम टू टाइम चेंज होती रहती हैं। अगर हम आज से कुछ टाइम पहले की बात करें, बहुत ज़्यादा पुरानी बात नहीं करते, जैसे अभी दस बारह साल पहले की बात करें तो बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजीज नहीं थी स्कूल में। इनफैक्ट आज भी आ, ऐसा नहीं है कि आपको टोटली प्रोजेक्टर्स पर ही पढ़ाया जाता है। ऐसे आज आप घर पे बैठे हो तो आप कैसे पढ़ रहे हो, आप मेरे वीडियोस अपने फ़ोन में खोल रहे हो या कुछ बच्चे लैपटॉप में देख रहे हैं और वहाँ से ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं। लेकिन पहले कैसे एक बोर्ड हुआ करता था, ब्लैक बोर्ड, जो टीचर होते थे वो आपको चौक और डस्टर की हेल्प से पढ़ाते थे। तो ये चेंज आया ना कि चौक डस्टर ब्लैक बोर्ड से क्या चेंज हुआ, आज आप डिजिटल बोर्ड्स का यूज़ कर रहे हो, प्रोजेक्टर्स का यूज़ कर रहे हो और ऑनलाइन क्लासेस पे स्टडी कर रहे हो। तो ये ऐसे चेंजेस क्या होते हैं, आते रहते हैं और जो भी लोग इन चेंजेस के लिए तैयार होते हैं, लोग मतलब बिजनेसमैन की बात कर रही हूँ, उन वो क्या इस चीज़ का फ़ायदा उठा लेते हैं और उनका बिजनेस ग्रो कर जाते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं अनसर्टेनिटी। इसमें क्या होता है, आ, हम कह सकते हैं कि कभी कुछ भी हो सकता है, हर बिजनेसमैन को इसके लिए तैयार होना चाहिए। कभी कुछ भी कैसे हो सकता है, जैसे जीएसटी आया, कुछ ही टाइम में सब कुछ, सारी पॉलिसीज, सब कुछ आपको मार्केट में इसका बहुत सारा फर्क देखने को मिलता रहा, मिला, है ना। ऐसे ही जैसे अगर हम डिमोनेटाइजेशन की बात करें, आ, एक रात में या इतनी जल्दी से बहुत सारे चेंजेस आए, तो जो भी इसके लिए इस चेंज एनवायरनमेंट के लिए रेडी थे, मतलब पता उनको भी नहीं था, लेकिन वो इस चीज़ को जल्दी से उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ ठीक है, अब हमें इन पॉलिसीज़ पे काम करना है। उन्होंने बहुत जल्दी से कवर, सारी चीज़ें को कवर अप कर लिया और जो कि ये कैसे हो गया इस सब में उलझे रहे, वो उनको आपको पता है कि उनको बहुत सारे लॉसेस का, लॉसेस को सामना करना पड़ा। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्यूचर में क्या होने वाला है ये किसी को भी नहीं पता। फ्यूचर में क्या होगा ये तो किसी को भी नहीं पता, इम्पॉसिबल है ये पता करना। लेकिन इतना मुश्किल नहीं है कि अगर आप उनके लिए पहले से प्रिपेयर हो तो आप उसकी एडवांटेज भी ले सकते हो। जैसे आपको ये पता हो कि बहुत ज़्यादा हर थोड़े टाइम में फैशन में चेंजेस आते हैं, ठीक है, तो आप क्या करो, अब आपको पता चल गया कहीं से कि है ना फैशन में चेंजेस आने वाले हैं या फैशन में चेंज आ गए और आपने उसी तरीके के प्रोडक्ट्स अपने पास लेकर आके ला के रख लिया और आप उसका सेल करने लगे या आप उसका प्रोडक्शन करने लगे, तो बस आप उसकी एडवांटेज भी ले सकते हो। ये तो हमने बात की business environment के फीचर्स के बारे में। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। देखो business environment को समझना जो होता है ना, उसको वो जो उसकी आ, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं बिजनेस स्कैनिंग। जिस जिसको भी ये बिजनेस स्कैनिंग समझ में आ जाती है, इसमें टोटल आपको फाइव डायनामिक्स दिए हुए हैं, जिसको भी ये समझ में आ जाते हैं वो इनका एडवांटेज ले लेते हैं और जिनको समझ नहीं आते हैं उनको इसको उससे बहुत ज़्यादा लॉस झेलना पड़ता है। तो फाइव डायनामिक्स हैं, इनको पढ़ते हैं एक एक करके, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। हो सकता इनके बहुत बार इनके क्वेश्चंस कैसे आते हैं, आपको केस स्टडी के तरीके से आएगा, उसके बाद में अलग से भी पूछ लेते हैं और मोस्टली केस स्टडी के रूप में ही आपसे पूछेंगे। Political environment, economic environment, social environment, technological environment और लीगल एनवायरनमेंट। एक एक करके समझते हैं। पहले देखते हैं पॉलिटिकल एनवायरनमेंट। पॉलिटिकल एनवायरनमेंट क्या होता है, गवर्नमेंट क्या हर बार जैसे हर पाँच साल में गवर्नमेंट चेंज होती है, गवर्नमेंट चेंज होती है, जैसे कभी बीजेपी की गवर्नमेंट आई या उस उसके बाद फिर कौन, तो जो बिजनेस जो रूल्स बीजेपी ने बनाए थे, अगर मान लीजिए इसके बाद में कांग्रेस आ जाती है तो कांग्रेस भी ऐसा ज़रूरी तो नहीं है ना कि वो ही सारी जो भी उन्होंने रूल्स बनाए थे वो कांग्रेस भी फॉलो करे, कांग्रेस उनमें कुछ चेंजेस कर सकती है। तो ये क्या होते हैं, इस तरीके जो गवर्नमेंट के चेंज होने से पॉलिसीज जिनमें चेंज हो जाएं तो उनको क्या बोलते हैं, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट।
उसके बाद में नेक्स्ट है इकोनॉमिक environment. जैसे पॉलिटिकल environment जब चेंज होते हैं तो उनमें ये समझ पाना मुश्किल है, business environment को समझना थोड़ा सा मुश्किल है कि कौन सी पॉलिसीज आने वाली हैं। लेकिन अगर हम बात करेंगे इकोनॉमिक environment की तो इसको आइडेंटिफाई करना इतना टफ नहीं है। जैसे जीडीपी है, जीएसटी है, डिमोनेटाइजेशन है, ये सब क्या है, business environment को या तो बहुत अच्छे से इफेक्ट डाल रहे होंगे या बहुत बुरी तरीके से इफेक्ट डाल रहे होंगे। बुरी तरीके से मतलब कि या तो इनकी कुछ एडवांटेज मिल रही होंगी या फिर डिसएडवांटेज मिल रही होंगी, लेकिन ये इफेक्ट डालेगा ज़रूर हमारी इकोनॉमी पे। जीएसटी आया, डिमोनेटाइजेशन आया, ये सब ने इफेक्ट तो डाला ही है ना, किसी के business पे बहुत ज़्यादा ग्रो कर दिया और किसी के बिल्कुल ही ख़राब कर दिया business, तो इनको बोलते हैं इकोनॉमिक environment. उसके बाद सोशल environment की अगर हम बात करें, अच्छा बच्चों एक चीज़ और, मैंने यहाँ इनकी कुछ मतलब आपको सिर्फ ये बना के बता दिया है, बाकी मैं आपको समझा रही हूँ, तो जो चीज़ें मैं आपको समझा रही हूँ वो आप साथ के साथ नोट कर लेना। और जो मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि ज-, अगर इस तरीके के डायग्राम्स कभी बनाने को आए तो आप उन डायग्राम्स को ज़रूर ड्रॉ करके आओ, उसमें मार्क्स में आपको बहुत हेल्प मिलती है। बढ़ते हैं सोशल environment. Business किससे होता है? सोसाइटी से। सोसाइटी हर business से कुछ ना कुछ उम्मीद करती है। जैसे किस तरीके की उम्मीद करेगी? हेल्दी प्रोडक्ट्स की। सब चाहते हैं ना कि मतलब हेल्दी प्रोडक्ट्स मिलने चाहिए, तो सोसाइटी अगर आप हेल्दी प्रोडक्ट्स को लेकर आते हो, आपका हेल्दी प्रोडक्ट्स का business होता है, तो उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं ग्रो होने के। उसके बाद जैसे अगर हम बात करें कि आज से बहुत टाइम पहले गर्ल्स एजुकेशन नहीं थी, सोसाइटी में चेंजेस हुए, सोसाइटी ने आ, ये डिमांड की, लोगों को लगा कि गर्ल्स की एजुकेशन भी होनी चाहिए, तो ये क्या है, सोशल environment है। ऐसे इक्वल स्टेटस की अगर हम बात करें, जैसे मैन और वुमेन की अगर हम बात करें तो वो इक्वल स्टेटस होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें किसके अंदर आती हैं, सोशल environment. मैं आपको ये भी बता, वो सारे किसके अंदर आएंगे, टेक्नोलॉजिकल environment के अंदर। जैसे नई टेक्नोलॉजीज आ गई, अब आप, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग, मतलब बहुत ज़्यादा परसेंट लोग कैश में ट्रांजेक्शन्स करते ही नहीं हैं। वो कैसे करते हैं, पेटीएम कर दिया या गूगल पे कर दिया, फ़ोन पे कर दिया, है ना। सामान बेचने के लिए भी ऐसे ही, अब आपको ऐसा नहीं कि आपको शॉप पे जाके परचेजिंग करनी पड़ती है, आप क्या करते हो, ऑनलाइन ऑर्डर कर लेते हो। तो ये सारी चीज़ें किसके अंदर आती हैं, टेक्नोलॉजिकल environment के अंदर आती हैं। आप ऑर्डर कर देते हो और आपके घर पे सामान आ जाता है। उसके बाद में है लीगल environment, जो कि इसका लास्ट है डायमेंशंस का। लीगल environment पे क्या होता है, ये फ्रेम बाय गवर्नमेंट या फिर ऑर्डर बाय गवर्नमेंट। इसमें क्या होगा कि गवर्नमेंट की साइड से कुछ पॉलिसीज चेंज हुई हैं या गवर्नमेंट की साइड से कुछ ऑर्डर्स आए हैं जिनको अगर हम फॉलो करेंगे तो ही हम आगे business को बढ़ा सकते हैं, अदरवाइज हम अगर उनको फॉलो, जैसे अब अगर कोई ये बोले जीएसटी आने के बाद, क्या कोई ये बोल सकता है कि मैं जीएसटी को फॉलो नहीं करूंगा?
ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है, आपको कोई चॉइस नहीं दी जा रही है, ये एक ऑर्डर है जो कि हमें फॉलो करना ही पड़ेगा। तो कुछ लॉ होते हैं गवर्नमेंट की साइड से जो कि हमें फॉलो करने पड़ते हैं, तो वो सारे किसके अंदर आएंगे, लीगल एनवायरनमेंट के। होप गाइस आपको FEATURES और डायनामिक ऑफ business environment समझ आया होगा। आगे बढ़ते हैं। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा है क्योंकि ऑल छोटा चैप्टर है, ऑलमोस्ट 80% कोर्स हमने इसी वाले वीडियो में हम कवर कर लेंगे। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 1991, 1991 के वन के बाद तीन हमें मेजर चेंजेस देखने को मिले, जो कि उनको हम एलपीजी के नाम से भी जानते हैं। एलपीजी क्या होता है? एल का मतलब होता है लिबरलाइजेशन, पी का मतलब होता है प्राइवेटाइजेशन और जी का मतलब होता है ग्लोबलाइजेशन। एक एक करके समझते हैं। पहले देखते हैं लिबरलाइजेशन में क्या होता है। 1991 के वन में क्या हुआ, गवर्नमेंट ने क्या किया, बहुत सारे जो अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शंस थे उनको हटा दिया गया। जैसे उनमें फर्स्ट ये था कि आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर हमें क्या हुआ, फ्रीडम मिलने लगा। उस पर बहुत सारे टैक्सेस थे जो अननेसेसरी थे उनको हटा दिया गया। उसके बाद में प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो खुद से डिसाइड कर सकते थे। उससे पहले प्रोडक्ट की क्वालिटी हम खुद से डिसाइड नहीं कर सकते थे, लेकिन 1991 के बाद क्या हुआ, जो प्रोडक्ट की प्राइस होगी वो हम खुद डिसाइड कर सकते हैं। लिबरलाइजेशन के बाद business में जो चेंजेस आए उनसे क्या हुआ, business में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली। आप लोग एक काम करना, मैंने यही सारी चीज़ें जो आपको समझाई हैं वो यहाँ लिखी हुई हैं, आप चाहो तो एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अदरवाइज पॉज करके नोट भी कर सकते हो। उसके बाद में सेकेंड वाला है प्राइवेटाइजेशन। इसके अंदर क्या हुआ, प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर को बढ़ाओ और पब्लिक सेक्टर को कम करो। 1991 से पहले टोटल 17 सेक्टर्स, सत्रह, सेवनटीन, ओके, टोटल 17 सेक्टर गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे। उसके बाद उन्हें कम करके कितना कर दिया गया, 8 कर दिया। उसके बाद 8 से भी कम करके 2-3 सेक्टर्स ऐसे कर दिए जो केवल गवर्नमेंट के कंट्रोल में होंगे, जैसे रेलवे हुआ और आर्मी के जो इक्विपमेंट्स हैं वो हुए, वो केवल गवर्नमेंट ने अपनी कस्टडी में रखे हैं, अदरवाइज बाकी सारा कुछ उन्होंने क्या किया है, प्राइवेट सेक्टर्स के साथ में आ, काम हो रहा है। इसके बाद में इन्होंने क्या किया, ये मैंने आपके लिए यहाँ पे लिख दिया है। पहले कितने थे, 17% सेक्टर्स थे, फिर उनको चेंज कर कम करके 8% सेक्टर्स हो गए, और उसके बाद उन्हें चेंज करके क्या, केवल 2 या 3% सेक्टर्स ही ऐसे हैं जो कि पूरे तरीके से गवर्नमेंट संभालती है और बाकी सारा कुछ क्या कर दिया है, प्राइवेट कर दिया है। इसमें एक और चीज़ थी, स्टेक ऑफ गवर्नमेंट। उसमें क्या था, उसमें क्या है कि 51% शेयर प्राइवेट जो इंडस्ट्रीज हैं वो खरीद ले तो कंपनीज प्राइवेट प्राइवेट कंपनीज में कन्वर्ट हो जाती हैं।
होप आपको ये दोनों क्लियर हुए होंगे। आगे बढ़ते हैं ग्लोबलाइजेशन की साइड। ग्लोबलाइजेशन में क्या हुआ, पूरे पूरे वर्ल्ड में अब हम बिजनेस कर सकते थे और वो लोग हमारे यहाँ बिजनेस कर सकते थे। उससे पहले बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस थे जिनकी वजह से हम पूरे वर्ल्ड में नहीं बिजनेस कर पाते थे, लेकिन 1991 के बाद ग्लोबलाइजेशन में ये कर दिया कि अब आप पूरे वर्ल्ड में कहीं भी बिजनेस कर सकते हो और वो लोग आपसे आपके साथ बिजनेस कर सकते हैं। एक्सपोर्ट ड्यूटी जो थी वो बहुत ज़्यादा थी 1991 से पहले, जिसको पूरे तरीके से ख़त्म कर दिया गया। इंपोर्ट ड्यूटी यानी जब आप बाहर से सामान कुछ मंगवाओगे तो उस पर जो टैक्स था वो भी बहुत कम कर दिया। बहुत कम से मतलब बहुत ही जो लीगल था, बहुत ही एक मिनिमम कुछ चार्जेस रखे उससे पहले जो कि बहुत ज़्यादा थे, उसकी वजह से भी हम बाहर बिजनेस नहीं कर पाते थे। तो जो इम्पोर्ट ड्यूटी थी वो भी बहुत कम पर, कम कर दी और एक्सपोर्ट ड्यूटी को पूरी तरीके से हटा दिया गया। होप गाइज आपको ये समझ आया होगा। इसमें हमने आज के सेशन में लगभग 80% चैप्टर ये वाला कवर कर लिया है। लग आपका 20% चैप्टर और रह गया है जो कि इसकी एक वीडियो और आएगी। बहुत छोटा चैप्टर है लेकिन उतना ही बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है। केस स्टडी तो इसमें से आती ही आती है, तो आप ध्यान से समझना। स्टिल आपको कोई भी डाउट है आप मुझे कमेंट करके बताओ, हम डिस्कस करेंगे आगे। तब तक के लिए आगे के लिए bye bye, thank you so much. Video पसंद आती है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक किया करो।